Good evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है अठारह मार्च 2022, होली का दिन है। तो सबसे पहले happy Holi to every subscriber. जो लोग भी वीडियोस देख रहे हैं उन सबके लिए विशेष यही है कि आपको इस साल भी अच्छा खासा प्रॉफिट हो। आप सिर्फ डिसिप्लिन का ख्याल रखिए, प्रॉफिट अपने आप आपको होगा। ये चीज़ आप हमेशा याद रखिए, जो मैं आपको हमेशा मैक्सिमम वीडियोज़ में बोला है, डर और लालच से ट्रेड मत कीजिए, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर ट्रेड कीजिए। आप खुद देखेंगे कि आपको कितना प्रॉफिट होता है। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं वो है Marico, Mirza International, Sreeleathers and Relaxo. इन चारों शेयर्स पर भी क्या करना चाहिए तो वीडियो पे बने रहिए, वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहां पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूं। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज़ के कोई भी दस वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पर भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए जहां पिछले महीने इन्हीं चारों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे marico, marico कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। marico का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था सोलह फैब दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी five hundred point two zero, support one four hundred, support two four fifty, support three five hundred, resistance one five hundred, resistance two five five zero and resistance three six hundred का। marico आज के रेट पे अठारह मार्च दो हज़ार बाईस टू हंड्रेड डे ईएमए के ऊपर चल रहा है, five twenty four point one zero की क्लोजिंग है। Support one four hundred, support two four fifty, support three five hundred, resistance one five five zero, resistance two six hundred, resistance three six fifty का। हैश अगर आप इसका देख रहे हैं फाइव थर्टी फाइव रुपीज़ है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है फोर सेवेंटी सिक्स पॉइंट नाइन zero. अब बात करेंगे marico का, मैंने पहले भी आपको बताया पाँच सौ बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, तो उस लेवल को ध्यान रखिए और अपना ट्रेड एज it is करिए। बात करेंगे Mirza international. Mirza international company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। मिर्जा इंटरनेशनल का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था सोलह फैब दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी one sixty seven point seven zero, support one एक सौ, सपोर्ट टू एक सौ बीस, सपोर्ट थ्री एक सौ चालीस, resistance one one sixty, resistance two one eighty, resistance three two hundred पे। मिर्जा इंटरनेशनल आज के रेट पे अठारह मार्च दो हज़ार बाईस इसकी जो क्लोजिंग है one sixty one point five five, support one hundred, support two one twenty, support three one forty, resistance one one sixty, resistance two one eighty and resistance three है टू हंड्रेड का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं one eighty one point seven zero है, जो कि ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस टू के पास, और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है one thirty eight point four five, जो कि है सपोर्ट थ्री के पास। अगर आपने वीडियोस देखा है पिछले महीने वन सिक्सटी वन के लेवल पे था, वन सपोर्ट के नीचे जब गया आपने इसे अगर बाई किया रहता 140 से 180 का प्रॉफिट अगर आप देखेंगे पर शेयर 40 रुपीज़ आपने कमाए रहते। अब बात करेंगे Sreeleathers के ऊपर। Sreeleathers कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। Sreeleathers का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था सोलह फैब दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 170.20, support 1 150, support 2 165, support 3 180, resistance 1 195, resistance 2 210 and resistance 3 225 का। Sreeleathers आज के रेट पे 18 मार्च 2022 200 डे ईएमए के ऊपर 181 की इसकी क्लोजिंग है। Support 1 150, support 2 165, support 3 180, resistance 1 195, resistance 2 210 and resistance 3 है 225 का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं वन एट्टी एट रुपीज़ है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है वन फिफ्टी नाइन रुपीज़। बात करेंगे रिलैक्सो। Relaxo कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। Relaxo का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था सोलह फैब दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी ट्वेल्व सेवेंटी रुपीज़ सिक्सटी पैसे। Support one eleven fifty, support two twelve hundred, support three twelve fifty, resistance one thirteen hundred, resistance two thirteen fifty and resistance three था फोर्टीन हंड्रेड का। Relaxo आज के रेट पर अठारह मार्च दो हज़ार बाईस टू हंड्रेड डे ईएमए के नीचे आ चुका है, eleven twenty four point three five की क्लोजिंग है। Support one one thousand, support two one thousand fifty, support three eleven hundred, resistance one eleven hundred, resistance two eleven fifty and resistance three है ट्वेल्व हंड्रेड का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स पॉइंट फाइव जीरो है, जो कि ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस वन के पास, और इसके इसमें का जो लोएस्ट है eleven hundred two point seven zero. आप लोगों को मैं बता दूं, अगर आप Relaxo के वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं, लास्ट टू लास्ट वीडियो पे मैंने आपको क्लियरली मेंशन किया था बेयरिश है, बेयरिश होने वाला है। जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक की आज वो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। पिछले महीने का भी अगर आपने वीडियो क्लियरली सुना रहेगा, वहाँ पे भी मैंने आपको इसके इंडिकेशन दिए थे। बट अब Relaxo को आप आपकी वॉच लिस्ट में ज़रूर रखना। जैसे यहाँ पे आपको बुलिश रिवर्सल कैंडल दिखे आप इस शेयर को बाई कर सकते हैं। मैंने हमेशा कहा है फंडामेंटली शेयर्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट 80% शेयर जो हैं आपके वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे ही काम करेंगे, चाहे कितने भी अच्छे शेयर हो और कितने भी बुरे शेयर हो। अच्छे और बुरे शेयर में एक डिफरेंस आपको ज़रूर दिखेगा कि जो अच्छे शेयर्स हैं उन वो अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस पे घूमेंगे वो उतने स्पीड से ऊपर रेजिस्टेंस की तरफ जाते भी है। बट जो शेयर्स फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं रहते हैं उन शेयर्स में क्या प्रॉब्लम होता है, अगर वो सपोर्ट के नीचे आ गए तो उनको फिर से ऊपर आने में थोड़ा टाइम लगता है। और अगर आप ये चीज़ प्रैक्टिकली सोचें, दस स्टॉक निकालिए जो अच्छे शेयर्स हैं, फंडामेंटली स्ट्रांग है, और दस शेयर्स जो फंडामेंटली वीक है, आप इन दोनों में दस दस शेयर का कंपैरिजन करना। मैंने हमेशा बोला जब भी आपको छुट्टी मिलती है थोड़ा रिसर्च करेंगे तो आपको बहुत आइडियाज़ मिलेगा, वही चीज़ आपको हेल्प करेगा शेयर एनालिसिस करने में। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.